नमस्कार। Afghanistan में तालिबानी गुंडों की संख्या सत्तर हजार बताई जा रही है। यदि इस संख्या को दोगुनी भी मान लिया जाए तो ये डेढ़ लाख हो जाते हैं। इनके परिवार के सदस्यों की संख्या जोड़ ली जाए तो इनकी संख्या अधिकतम दस लाख के करीब होगी। अभी तक अपने इन दस लाख लोगों की रोटी बोटी और हथियारों का इंतजाम ये तालिबानी गुंडे ड्रग्स की तस्करी के द्वारा करते रहे हैं। दो हज़ार सत्रह में Afghanistan के इतिहास में सबसे ज्यादा अफीम का उत्पादन हुआ था। उस वर्ष Afghanistan में पैदा हुई कुल 9,900 टन अफीम से बनी ड्रग्स की कीमत लगभग 140 करोड़ डॉलर, मतलब लगभग 10,360 करोड़ रुपए थी। 10 लाख लोगों के लिए इतने पैसे काफी थे। लेकिन अब जब 4 करोड़ अफगानिस्तानियों की रोटी पानी और अन्य सभी न्यूनतम नागरिक सुविधाओं की जिम्मेदारी इन तालिबानी गुंडों के पास आ गई है, तो क्या 140 करोड़ की अवैध ड्रग्स के काले धंधे से Afghanistan का काम चल पाएगा? यह सवाल सबसे अधिक महत्वपूर्ण क्यों है, अब इसका कारण भी समझिए। Afghanistan पर taliban का कब्जा पहली बार नहीं हुआ है। 1996 से 2001 तक Afghanistan इसी taliban के कब्जे में था, लेकिन तब और अब की स्थिति में जमीन आसमान का अंतर हो चुका है। उस समय taliban की हैसियत america के पालतू कुत्तों जैसी थी, इसलिए america इनका पूरा ख्याल रखता था। अमेरिकी खेमे वाले दर्जनों पश्चिमी देश समेत अरब देश भी इन गुंडों को अपने बॉस का पालतू कुत्ता समझकर तालिबानी गुंडों की रोटी बोटी का खास ध्यान रखते थे। इसके अलावा 1947 के बाद से ही america का वेरी वेरी स्पेशल पालतू कुत्ता बनकर खरबों अमेरिकी डॉलरों की खैरात और कर्ज लेता रहा वो pakistan भी taliban की मदद करता रहता था। Afghanistan के खनिजों सहित कई अन्य उत्पादों के व्यापार से भी तालिबानी गुंडे कमाई किया करते थे, लेकिन इस बार हालात बिल्कुल बदले हुए हैं। america समेत उसके सारे मित्र देश अब इन तालिबानी गुंडों की तरफ देखना भी नहीं चाह रहे। अतीत में इनका मददगार रहा pakistan आज भीख मंगई की उस कगार पर खड़ा है कि अपना खर्चा चलाने के लिए प्रधानमंत्री निवास तक किराए पर दे चुका है। इनकी करतूतों को देखकर यह बिल्कुल स्पष्ट हो रहा है कि बहुत जल्दी ही इन पर अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक प्रतिबंधों का हंटर भी बरसने वाला है। अतः खनिजों समेत इनके उत्पादों का विदेशी व्यापार ठप ही रहेगा। एक चीन ऐसा देश है जो इनकी मदद कर सकता है, लेकिन पूरी दुनिया पिछले तीन वर्षों से यह सच देख और सुन रही है कि लगभग चौथाई pakistan को चीन अपने पास गिरवी रख चुका है। इसके बावजूद pakistan की दाल रोटी अरब देशों की खैरात और उधार के दम पर ही चल रही है।
Afghanistan पर कब्जे के दावेदार तालिबानी गुंडों के ही तीन और गिरोह भी कल सामने आकर ताल ठोक चुके हैं। अतः अब Afghanistan की दाल चार गिरोहों के जूतों में बटेगी। इनमें से कम से कम दो गिरोह pakistan पर भी झपट्टा मारेंगे और यह भी बिल्कुल निश्चित है। अतः अब असली और सबसे कठिन सवाल तो यही है कि Afghanistan की दाल रोटी कैसे चलेगी। ध्यान रहे कि भूखे पेट वाली भीड़ दुनिया की सबसे खतरनाक और आदमखोर ताकत होती है, जिसका सामना Afghanistan में इन तालिबानी गुंडों को बहुत जल्दी करना पड़ेगा। इसलिए न्यूज चैनलों पर हो रही ये हो जाएगा वो हो जाएगा परपंच वाली डरावनी पंचायतों और खबरों से विचलित मत होइए और अब शुरू होने जा रहे खेल को देखते जाइए। अभी तो पार्टी शुरू हुई है। जय हिंद।